हमारा ये स्थान मा शक्ती का स्थान है हमारा ये स्थान मा शक्ती की साधना का स्थान है और हिंदुस्तान के हर कोने में शक्ति की उपासना यह हमारी स्वाभाविक आध्यात्मिक यात्रा का हिस्सा है हम वो देश हैं जो कभी भी शक्ति उपासना को नकारते नहीं है लेकिन यह देश का दुर्भाग्या है कि इंडी एलाइंस के लोग खुले आम चुनोती दे रहे हैं कि उनकी लड़ाई शक्ति के खिलाब है क्या कोई शक्ति को खतम कर सकता है क्या शक्ति के सामर्थ को चुनोती दे सकता है क्या और जिन जिन लोगों ने शक्ति को नश्ट करने का प्रयास किया है उन सब का क्या हाल हुआ है वो इतिहात में पुराणों में अंकित है साथियों दस वर्थ पहले मैं चुनावी जनसभा के लिए सहारनपूर आया था और याद कीजिए दो हजार चौदा के वो दीन उस समय देश गोर निरासा गोर संकट के दोर से गुजर रहा था और तब मैंने आपको गारंटी डी थी कि देश जुकने नहीं दूँगा देश रुकने नहीं दूँगा मैंने संकल पर लिया था कि आपके आशिरवास से हर स्थिती को बदलूगा हर परिस्थिती को बदलूगा निराशा को आशा में बदलूगा आशा को विश्वास में बदलूगा आपने अपने आशिरवाद में कोई कमी नहीं रखी और मोदी ने अपनी महनत में कोई कमी नहीं छोड़ी जाद किजिए तब हमारा भारत दुनिया में ग्यारवे नंबर की आर्थिक ताकत था मोदी ने सिर्फ दस सालवे भारत को दुनिया की पाँचवी सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बना दिया है तब कॉंग्रेस सरकार ने भारत की छवी कमजोर देश ब्रश्ट देश ऐसी ही बना के रख दी थी आज बीजेपी सरकार ने भारत की छवी मजबूत और तेजी से बिक्सित होते देश की बना दी है बनी है कि नहीं बनी है पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बज रहा है कि नहीं बज रहा है यूरप में भारत का डंका बज रहा है अमेरिका में भारत का डंका बज रहा है आफ्रिका में भारत का डंका बज़ रहा है सारी दुनिया में देश का डंका बज़ रहा है ना कैसे आपने जबाब गलत दे दिया ये दुनिया में डंका मोदी के कारण नहीं आपके एक वोट के कारण दुनिया में डंका बज़ रहा है 140 करोर देश वासियों के वोट की ताकत है कि आज दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है और इसलिए हिंदुस्तान के हर कौने से एकी आवाज आ रही है महिलाएं भी बोल रही है बुजुर्ग भी बोल रहे है गाउं भी बोल रहा है शहर भी बोल रहा है एक ही बात कह रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनों आज एक बहुत शुब अवसर है आज भाजपा का स्थापना दिवस है बहुत कम दसकों में ही भाजपा के साथ रिकॉर्ड संख्या में हमारे देश वासी जुड़े है भाजपाने लोगों का भरोसा जीता है भाजपाने लोगों का दिल जीता है और इसका कारण क्या है इसका सबसे बड़ा कारण है कि भाजपा राजनीती नहीं राष्ट नीती पर चलती है भाजपा के लिए राष्ट प्रधम है ये भाजपा का नारा नहीं भाजपा का अार्टिकल अप्र फेथ है यह हमारा विश्वात है यह हमारी रगो में है यह हमारे सप्नों में है यह हमारे संकल्प में है राष्ट प्रथम हमारे लिए देश से बड़ा और कुछ नहीं है बेज हिस्से बड़ा और कुछ हो भी नहीं सकता बाजपा से लोग सत्ता के लिए नहीं जुड़ते बलकि एक मिशन के लिए जुड़ते इसलिए बाजपा ने अपने सिध्धानतो अपने संकल्पों को हमेशा राज नीतिक स्वार्थ से छोड़ करके राष्ट हित की सुप्रिमसी के लिए उपर रखा है गरिब कल्यान हमारे लिए एक चुनावी गोषना नहीं बलकि हमारा मिशन रहा है इसलिए भाजपा की प्रात्विक्ता रही है गरीब का पक्का घर गरीब को सवचाल है इसलिए भाजपा ने गरीब के जीवन से अंधेरा दूर किया उसे मुप्त बिजली कनेक्शन दिया ये भाजपा है जिसने गरीब को मुप्त राशन दिया और आने वाले पांच साल भी मुप्त राशन की गारंटी दिया ये भाजपा है जिसने गरीब को पांच लाख रुपिय तक के मुप्त रिलाज की सुविधा दी इन प्रयासों की वज़े से पिछले दस वर्षों में पचीस करोड लोग सहरनपूर के मेरे भाई बहन याद रखिये दस वर्ष में पचीस करोड लोग गरीबी से बहार निकल पाए है कॉंग्रेस की सरकारे जो कई दसकों में नहीं कर पाई वो भाजपाने दस साल में करके दिखाया है और इसलिए ही पूरा देश कह रहा है चार जून, चार जून, चार जून, चार जून, साथ्यों कॉंग्रेश जितने साल सत्ता में रही उसने कमिशन खाने को प्रात्विक्ता दी इंडिय अलाइंस कमिशन के लिए है एंडिय मोधी सरकार मीशन के लिए है अयोध्या में राम लला का भव्य मंदीर चुनावी गोत्रा नहीं बलकि हमारा मीशन रहा है और मेरे प्यारे भाईय भेनों इस वर्थ राम नवमी में हमारे प्रभुराम टेंट में नहीं बलकि भव्य मंदीर में दर्शन देंगे यह हमारी पीडी के लिए कितना बड़ा गवरव है जम्मू कस्मीर से आर्टिकल 370 हटाना हमारा मीशन रहा है और ये मीशन भी पूरा हो चुका है कश्मीर में पत्थर बाजों ने जो पत्थर फैंके थे वो सारे पत्थर जुटा कर मोदी उनी से विश्चित जम्मू कश्मीर का अंदर मान कर रहा है कर दो